अभी तक हमने process account में प्रोसेस का मतलब समझ लिया कि सर प्रोसेस क्या है, normal लॉस और abnormal loss का जस्ट थोड़ा सा डेफिनेशन देखा है कि होता क्या है। उसके बाद कुछ क्वेश्चंस किए थे। आज abnormal loss कैसे फाइंड होता है उन चीजों पे हम आज डिस्कस करेंगे, ठीक है ना। तो हमारे सामने दो प्रोसेस हैं और ये दोनों प्रोसेस बनाने हैं और फिर इसी में हमें लगभग लगभग अंदाजा हो जाएगा कि normal और एबनॉर्मल किस प्रकार से फाइंड किया जाए। फिर हम इसके आगे भी क्वेश्चंस करेंगे। तो चलिए सर आइए स्टार्ट करते हैं। पहले एक बार क्वेश्चंस कर लें। कहता है कि in a factory product process two process से, सही बात है, फैक्ट्री के अंदर दो प्रोसेस से हमारा ये प्रोसेस जाएगा, प्रोसेस ए और प्रोसेस बी, ठीक है। 5% loss in allow process A and B में 5% का लॉस होगा। Nothing being realise disposal of the wastage, अगर कोई वेस्टेज होता है तो उसका कोई रियलाइज नहीं होता। मतलब आगे कहता है during the year 2008 10,000 unit material 6 रुपए introduce process A, the cost were as follow. इसका कहने का मतलब है normal लॉस जो होगा वो नहीं बिकेगा, ठीक है बात। मटेरियल वगैरह लग गया हमारा प्रोसेस ए में, तो मटेरियल आप यहां से निकाल लोगे, ठीक है ना। प्रोसेस बी लेबर लग गया, ओवरहेड लग गया। आउटपुट प्रोसेस ए के अंदर आउटपुट इतना निकला एंड प्रोसेस बी के अंदर आउटपुट इतना निकला और 8000 unit finish product were sold, इसमें से 8000 यूनिट हमने बेच दिए हैं। Prepare process account and abnormal loss gain account, ठीक है सर, abnormal loss गेन भी आ गया। हम abnormal loss गेन को थोड़ी देर के लिए भूल के हम जो process account हमने सीखा था, हम सिर्फ उसी process account पे अगर फोकस कर लें तो हमें ज्यादा जल्दी और ज्यादा आसानी से समझ में आएगा। चलिए सर, यूनिट दो प्रोसेस बनाना है, एक abnormal loss. तो मेरा मानना है मैं पहले तो दो प्रोसेस बना लेता हूं, फिर आपको abnormal loss account बनाना सिखाऊंगा। बट इस क्वेश्चन में तो abnormal loss बनाना नहीं सिखाऊंगा मैं। सर ऐसा क्यों, इस क्वेश्चन में क्यों नहीं सिखाओगे आप abnormal loss? ये हैंग क्यों हो रहा है? क्योंकि इसमें normal लॉस नहीं बिक रहा।
ये बन गया हमारा प्रोसेस। अब लिख देंगे थोड़ा सा, ये पता नहीं क्यों स्लो चल रहा है आज। हम काम तो करेंगे, वैसे भी मैं धीरे धीरे ही कराता हूँ तो आपको स्लो नहीं पता चलेगा। ये प्रोसेस ए है और ये प्रोसेस बी है। हम आराम आराम से धीरे धीरे बढ़ते जाएंगे। सभी बच्चों को वॉइस भी क्लियर है, सभी बच्चों को सब कुछ विजुअल भी हो रहा है। आपके सामने एक प्रॉपर क्वेश्चन है। आज कुछ सवाल मैं होमवर्क में भी दूंगा आपको। सबसे पहले हमारा प्रोसेस ए के अंदर मटेरियल लगा, तो अगर प्रोसेस ए की मटेरियल की बात करें तो टू साइड में लिखेंगे मटेरियल, टू साइड में लिखेंगे मटेरियल। सर मटेरियल कहता है 10,000 यूनिट 6 रुपए का, तो 10,000 यूनिट में यूनिट आ गया और 6 का मतलब सर 60,000 रुपए, 6 का मतलब है 60,000, ठीक है। आगे देखा जाए तो आगे क्या कहता है, लेबर, लेबर 10,000 रुपए का है, टू साइड में लिखेंगे हम लेबर। सर लेबर जो है that is 10,000। Labour के बाद ओवरहेड, टू साइड में लिखेंगे ओवरहेड, और ओवरहेड है हमारा 6,000। ये तो हो गए खर्चे। अब आगे कहता है प्रोसेस बी, बी हम बाद में देख लेंगे। कहता है normal loss जो होगा वो प्रोसेस ए में होगा 5%। अब समझने वाली बात है, आपको ध्यान देना है। सर इनपुट डाला, इनपुट डाला आपने माल बनाने के लिए 10,000 यूनिट। इनपुट कितने डाले सर? 10,000 यूनिट डाले, ठीक है। 10,000 यूनिट डालने के बाद आपका normal loss हो गया। मैंने कहा बिल्कुल हो गया। normal loss कितने परसेंट हो गया सर? normal loss जो हुआ वो 5% हो गया। अगर हम 5% निकालें normal loss तो that is आपका होता है 10,000 का 5% कितना होगा? 500। यानी आपका माल तैयार होना चाहिए, तैयार होना चाहिए सर 9500 माल बनके तैयार होना चाहिए। यहां तक सभी को समझ में आ रहा है कि हमने 10,000 लगाए और 5% कहता है normal loss है, तो तैयार कितना हो जाना चाहिए सर? normal loss लिख दो सर, normal loss लिख दो सर, कितने लिख दो सर? 500 लिख दो। अब बताओ 9500 बनने चाहिए, लेकिन सवाल को देखो, सवाल कहता है ना जी ना, आपका सिर्फ 9300 बना है, लेकिन तैयार कितना हुआ?
तैयार हुआ है, यानी जो प्रोडक्शन हुआ है सर, प्रोडक्शन कहता है सिर्फ 9300। अब आप समझिए बात को, आप प्रोसेस को समझिएगा। बनने चाहिए थे 9500, लेकिन बन के आया 9300, तो बाकी के 200 कहाँ गए सर? 200 जो है ना ये वाले आपके, that is है लॉस। 200 क्या हो गए? लॉस। अब आप जवाब दीजिए, जब normal loss ऑलरेडी गिवन है तो अब जो 200 का लॉस आया है, इस लॉस को पता है क्या नाम देंगे? Abnormal loss. पहले बताइए ये सभी बच्चों को समझ में आया? एक बार ना मैं एप्लीकेशन को सेव करके दोबारा करता हूं क्योंकि काफी हैंग कर रहा है ये, अब ये पता नहीं क्यों हैंग कर रहा है। 68 पेज, बहुत ज्यादा पेजेस हो गए इसमें, मैं कल अगली क्लास में ब्रेक कराऊंगा। पहले यहां तक बताइए सभी को समझ में आ रहा है क्या? बताइए ये abnormal loss कैसे निकाला गया, पता चला? सिंपल सा कॉन्सेप्ट लगाना है आपको, बिल्कुल जो normal क्लास के अंदर कैलकुलेशन किसी हिसाब किताब को करने में लगाते हो वही कैलकुलेशन लगाना है। अगर आप सोचोगे कि हम कॉस्टिंग सीख रहे हैं, process account सीख रहे हैं, तो नहीं सीख पाओगे। बड़ी सीधी सी बात है भैया, 10,000 यूनिट लगाए और तुम कह रहे हो 5% खराब हो जाएगा, तो 5% लगा के 9500 तो बनने चाहिए। लेकिन सवाल कह रहा है तुम्हारे आउटपुट है 9300, यानी 9500 के जगह पे कितने हैं सर? मात्र 9300 है। तो इसका मतलब 200 यूनिट अभी भी ऐसे हैं जो कि खराब हो गए होंगे। तो जब 200 यूनिट खराब हो गए तो that is उसको कौन सा लॉस बोला गया? Abnormal loss. और हमें पता होना चाहिए abnormal loss भी हमारी निकालने जिम्मेदारी है, और abnormal loss कितने का बिकेगा वो भी निकालना हमारी जिम्मेदारी है। Cost per unit abnormal loss का क्या होगा वो भी हम ही निकालेंगे। ठीक है भाई, बड़ी देर हो गई, ये घूम ही रहे हैं, रुक जाओ 2 मिनट फिर देखते हैं। अभी इसका रेट भी निकालना सिखाएंगे। ये पहले से ही डाउट था, कुछ हैंग हो रहा था, ये सेव होने दीजिए इसको। यहां तक के पॉइंट में किसी बच्चे को कोई डाउट है? 2010 bcom प्रोग्राम के अंदर पूछा गया था कॉलेज में ये क्वेश्चन 15 नंबर का। चलो इसको एक बार हम क्लोज कर दें और फिर दोबारा ओपन करते हैं अच्छे से, ताकि हमें दिक्कत ना दे। मैं कमेंट तो पढ़ ही नहीं पा रहा क्योंकि सब कमेंट तो नीचे चले गया। एक बार दोबारा एक्सप्लेन कर दो, एक बार इस क्वेश्चन की एक्सप्लेनेशन दोबारा दे दो। मैं दोबारा ही पूरा मिटा के कर दूंगा, बस अकाउंट रहने दूंगा। एक बार ओपन होने दो, पता नहीं क्या हो गया भाई, ओपन होने में भी टाइम ले रहे हैं, मतलब बड़ी फाइल हो गई इसमें शायद।
चलो खुला तो भगवान भरोसे। पेज नंबर 68 था। भाई साहब ये पूरा हैंग हो रहा है। प्रिया के कहना है sir today is my first class. तो प्रिया आपको ये वाली क्लास जो है समझ में नहीं आएगा क्योंकि आपको फर्स्ट क्लास देखनी होगी और लास्ट क्लास के लाइव सेक्शन में जाके बिल्कुल लास्ट का टॉपिक देखना, वहाँ पे लास्ट के 10 मेरे ख्याल लास्ट में देखना जो एंड में 10 मिनट, तो वहाँ पे बताया कि पहले आपको कौन से चैप्टर्स करना चाहिए ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो। अभी एक बार ओपन हो जाए तो बाकी जिन जिन बच्चों के डाउट है, आज बताइए मुझे सभी बच्चों के पास नोटिफिकेशन आया था कि नहीं आया था? अमन का कहना है सर नहीं आया। भावना नहीं सर, नो सर। एक बार आप नोटिफिकेशन सेक्शन में भी चेक करिए अमन, और जिन जिन बच्चों का नहीं आया जाके देखिए और बताइए। वहाँ नोटिफिकेशन सेक्शन जो होता है, यहाँ एक आपका बेल टाइप घंटी टाइप की बनी है, उस पर क्लिक करके देखिए क्या दिख रहा है आपको। बट उसके लिए आपको क्लास एंड करना पड़ेगा। लास्ट में मैं पूछूंगा आपसे, आप रीज्वाइन होके बताना। मैं पहले पहुंच तो जाऊं 68 नंबर क्वेश्चन को। पता नहीं भगवान जाने ये 68 पेजेस कैसे हो गए, बड़ी दिक्कत हो रही है। तो चलो शुक्र है चला। इसमें 2 टॉपिक्स ऐड कर दिए इन्होंने, तभी हो गया ये, इनकी गलती हो गई आज। और एक मिनट भाई रुक जा, भाई रुक जा, तभी मैं कहूँ कि बार बार प्रोसेस ही क्यों आ रहा है।
रुक जा भाई रुक जा, एकदम से 52 पेज आ जाता है, 51 52 53 54 55 56 57 63, ये रहा। हम ये क्वेश्चन कर रहे थे, चलो आज तो मैनेज कर लेते हैं, अगली क्लास में इसको क्लीन करा दूंगा। बच्चे कह रहे हैं सर एक बार ना हमें दोबारा क्वेश्चन समझा दो तब मज़ा आ जाएगा, अभी थोड़ी थोड़ी दिक्कत है, तो मैं दोबारा क्वेश्चन समझाने की बात कर रहा हूँ, तो आप ध्यान से देखिएगा, एक बार मैं क्वेश्चन दोबारा रीड मार देता हूँ, ठीक है। चलिए सर दोबारा समझाइए। ओके, अब देखिए क्वेश्चंस में क्या कहता है, लगता है आज यही क्वेश्चन हो पाएगा क्या। क्वेश्चन में क्या कहता है ध्यान दीजिए। हमारे पास दो प्रोसेस हैं, एक प्रोसेस हमारे पास ए है और एक प्रोसेस हमारे पास बी है, ठीक है। ध्यान से देखिएगा, दो प्रोसेस हैं। कहता है क्वेश्चन में भैया प्रोसेस ए के अंदर जो लॉस होगा वो 5% होगा और बी के अंदर जो लॉस होगा वो 2% होगा, और जो भी लॉस होगा nothing being realise disposal of wastage, और इसको बेचने के बाद हमें रत्ती भर पैसा नहीं मिलने वाला। कहा गया कि हमने 2008 में ये काम स्टार्ट किया और 10,000 यूनिट डाला मटेरियल, 6 रुपए का एक यूनिट था, हमने प्रोसेस ए में इंट्रोड्यूस किया, जिसको हमने प्रोसेस ए के अंदर मटेरियल 10,000 इंटू में 6 करके 60,000 डाल दिए, लेबर लगा 10,000 और ओवरहेड लगा 6,000। अब आगे देखें तो कहता है कि भैया जो प्रोसेस ए से था वो से हम मात्र 9300 यूनिट बनाने में कामयाब हुए, यानी आपने इनपुट डाला, आपने इनपुट डाला सर, कहाँ डाला सर, प्रोसेस ए में। सर आपने इनपुट डाला प्रोसेस ए के अंदर 10,000 और आप खुद ही कह रहे हो यहाँ पे नॉर्मल लॉस हो सकता है, तो नॉर्मल लॉस की बात करें तो नॉर्मल लॉस कितना होगा सर? आपने कहा है सर नॉर्मल लॉस 5% होगा, that is 500। अगर नॉर्मल लॉस 500 होगा तो 9500 हमारा माल तैयार होना चाहिए, यानी माल तैयार होना चाहिए 95, तो यानी प्रोडक्शन होना चाहिए, होना चाहिए, ठीक है ना, होना चाहिए। लेकिन क्वेश्चन कहता है भैया आपका जो प्रोडक्शन हुआ ना वो सिर्फ और सिर्फ 9300 हुआ, तो इसका मतलब सर आपके 200 रुपए जो नहीं हो पाए प्रोडक्शन, इसको बोलेंगे abnormal loss, abnormal loss. तो सबसे पहले abnormal loss लिख लेते हैं। ओके सर, बाई साइड में लिख देता हूं मैं ABL abnormal loss. कितने यूनिट हो गए साहब? 200 यूनिट। अब नॉर्मल लॉस बोला कुछ भी नहीं बिकेगा तो मैंने जीरो डाल दिया। abnormal loss कितना बिकेगा, तो रेट कैसे निकालते हैं abnormal loss का, ध्यान से देखना। जो रेट निकालते हैं ना, रेट कैसे निकालेंगे सर, किसका रेट निकालना सिखा रहे हो? ABL abnormal loss का रेट निकलता है हमारा टोटल कॉस्ट टोटल कॉस्ट माइनस में normal loss का अमाउंट अगर है तो divisible by total unit minus में normal loss का यूनिट। अगर आप ये फॉलो करते हैं तो यहां से हमें एक रेट निकल के आता है जिसको हमें abnormal loss के यूनिट से मल्टीप्लाई करना होता है। तो अगर मेरे सामने सवाल है, इस सवाल पे मैं ये रेट अप्लाई करूं तो टोटल कॉस्ट जो आएगा हमारा that is कितना आएगा टोटल कॉस्ट 60, 70, 76,000। कितने आएंगे हमारे 76,000। टोटल यूनिट क्या रहेगा सर 10,000। तो अब यहां देखते हैं सर टोटल कॉस्ट तो यही रहा 76, टोटल यूनिट भी 10 रहेगा। तो मैंने फॉर्मूले में कहा टोटल कॉस्ट बताइए, तो टोटल कॉस्ट कितने हो गए 76। बोला normal loss अगर आपने बेचा है उसका अमाउंट वो लिख लीजिए, तो सवाल में normal loss तो 0 का बिका है, ये तो 0 डिवाइडेड बाय टोटल यूनिट लिखिए, तो टोटल यूनिट कितने हैं 10,000 माइनस में अगर normal loss कुछ भी हुआ है तो उसका यूनिट लिखिए। देखिए मैंने ब्रैकेट में यूनिट लिखा है, तो normal loss कितने का है। तो अब आपको एक इफेक्टिव रेट निकल के आएगा, इसको बोलते हैं एबनॉर्मल इफेक्टिव भी बोलते हैं इसको, ठीक है ना। तो 76,000 डिवाइडेड बाय 9500 that is 8 रुपए निकल के आया। तो जो हमारा abnormal loss की कीमत होगा 200 इंटू में 8, ये मल्टीप्लाई होगा, हमेशा याद रखना ऐसे निकाला जाएगा, that is 1600। अब हमारे क्वेश्चंस में कहता है कि अगले प्रोसेस में 9300 जाएगा, 9300, तो बाय प्रोसेस बी कितने जाएंगे सर 9300। अब मैच हो जाएगा हमारा 9300, और ये हम अगर बैलेंसिंग फिगर निकाले तो ये आ जाएगा 74,400, और ये हमारा यहाँ आ जाएगा, कहाँ आ जाएगा सर टू प्रोसेस, कहाँ से आया सर प्रोसेस ए से आया, कितने आया sir 9300 unit, that is 74,400, 74,400। अब अगेन मटेरियल लगा प्रोसेस बी के अंदर, तो मैं प्रोसेस बी में मटेरियल लगा देता हूं। मटेरियल सर मटेरियल कितने का लगा, मटेरियल लगा हमारा टोटल 6140। और सर क्या लगा, लेबर लगा, कितना लेबर लगा सर 6000 लगा साहब। और क्या लगा लेबर के बाद, ओवरहेड लगा, ओवरहेड कितने लगे सर? ओवरहेड लगे 4600। अब हमें दूसरे प्रोसेस का भी लॉस का हिसाब किताब लगाना होगा। जरूरी नहीं है कि हमेशा लॉस हो, कई बार एबनॉर्मल गेन भी हो जाता है, कई बार एबनॉर्मल गेन भी हो जाता है। सर बुक में एबीएल का यूनिट 500 दिया हुआ है, प्रोसेस ए का एबनॉर्मल लॉस का यूनिट 500 दिया हुआ है, 500 9500 बना 9300। हो सकता है उसमें कुछ एरर रहा होगा, मेरे पास बुक में तो है नहीं, क्वेश्चंस में कुछ रहा होगा आगे पीछे, तो ये देख लो। बाकी आपका abnormal loss जो होगा वो normal loss 500 दिया होगा, ये आप देख लो एक बार, ठीक है। हितेश, किताब जिनके पास है देख लो, क्वेश्चन नहीं है, किसी बच्चे के पास पुरानी बुक होगी तो वो देख रहा होगा, जरूर क्वेश्चन में कुछ ना कुछ आगे पीछे हो सकता है, ठीक है। तो कोई बात नहीं, हम एकदम क्वेश्चन के हिसाब से करते हैं जो बोर्ड पे डिस्प्ले होता है। कई बार आपके किताब में एक दो पॉइंट आगे पीछे होगा जिसकी वजह से फर्क दिख जाता है। 79,400 कैसे आया? 79,400 कैसे आया? 74 है ये, 74,400 है, ये बैलेंसिंग फिगर है। इस 76,000 में से मैंने 1,600 माइनस करके लिख लिया तो आया ये 76,000 में से 1,600 माइनस करके मैंने लिख लिया। चलो साहब अगले प्रोसेस का हम कुछ गणित लगाएं, क्योंकि थोड़ा सा स्लो है तो उसके हिसाब से चलते हैं। सर हमारा जो प्रोसेस नंबर 2 है, जो हमारा प्रोसेस नंबर 2 है, इसके अंदर हमने इनपुट लगाया। सर इसके अंदर हमने इनपुट लगाया, कितने इनपुट लगाए साहब? साहब इनपुट 9300 लगा। क्वेश्चन कहता है इसके अंदर से normal loss होगा that is 2%, ये सवाल कह रहा था 2%, तो अगर 9300 का 2% निकाल ले तो साहब ये 186 होता है, तो मेरा माल बनके तैयार होना चाहिए 9114। लेकिन सवाल क्या कहता है? सवाल कहता है कि मेरा यूनिट बनके तैयार है। अब देख लो मैं सामने है, यूनिट बनके कितना तैयार है सर? 9200 यूनिट बनके तैयार है। तो अगर आपका 9200 यूनिट बन गया तो आपका एक्चुअल प्रोडक्शन जो हुआ, तो ये तो कमाल हो गया। सर कैसे कमाल हुआ? यहां तो हमारा हो गया प्रॉफिट, यहां हो गया प्रॉफिट, जिसको बोलते हैं एबनॉर्मल गेन, जिसको बोलेंगे एबनॉर्मल गेन। कैसे प्रॉफिट हुआ? हिसाब लगाओ ना, 9300 बनने थे जिसमें से 186 normal होने थे, तो आपके बन के तैयार होने थे 9114, लेकिन क्वेश्चन कह रहा है आपके 9200 बने हैं, तो आपका एबनॉर्मल गेन हो गया। ऐसा होता है कई बार ना, एबनॉर्मल गेन हो जाता है। सर कैसे, कोई एग्जांपल बताओ एबनॉर्मल गेन होने का। कई बार मान लेते हैं कि नॉर्मली कि हमारे पास किसी सामान को बनाने का जो मटेरियल यूज होता है बनाने में, तो कई बार जो मिस्त्री है वो मिस्त्री ना ज्यादा यूनिट कंजम्पशन करता है, लेकिन शायद कई बार ऐसा बढ़िया मिस्त्री आ जाता है जो कम मसाले में ही या कम आपके मटेरियल में ही अच्छा काम करके दिखा देता है। तो जो मसाला उसका, जो उसका मटेरियल बच गया उसको क्या बोलेंगे सर? एबनॉर्मल गेन बोला जाएगा। उसको क्या बोला जाएगा? Abnormal gain. जैसे मान लो कि मैं एक कारपेंटर को बुला के लाया, मैंने बोला भाई दरवाजा बना दे, उसने पूरा पूरा मेरा दरवाजा बनाया, ठीक है भाई, और मुझे पता था कि जो मैं एक बोर्ड लाता था खरीद के उससे एक दरवाजा बनता था, लेकिन एक दरवाजा बनता था और खिड़की बनाने के लिए मैं अलग से और एक बोर्ड खरीद के लाता था, और दरवाजे के साइड साइड के कटिंग को वो फेंक दिया करता था कारपेंटर। मैंने कहा, एक कारपेंटर दूसरा लेके आया, उसने बोला भाई साहब इसमें आपका दरवाजा बना दिया, और उसने उसी दरवाजे के से कटे हुए टुकड़े को जोड़ के बहुत ही मजबूत एक खिड़की भी तैयार कर दिया। तो जहां मैं एक बोर्ड के अंदर सिर्फ एक ही दरवाजा बना पा रहा था, कहीं ना कहीं अब मेरा क्या बन गया, एक दरवाजा और एक खिड़की। ये हर बार नहीं होगा, कभी कभी हो जाता है जब कोई चीजें अच्छी निकल जाती है। तो उस सिचुएशन में मेरा गेन हो गया, जो कि मैंने एक विंडो एक्स्ट्रा बना लिया है, that is abnormal gain. Input कह रहे हैं बच्चे सर 6140 होगा, अब पता नहीं कैसे 86 बैग्स 79। अब इनपुट का कुछ बच्चों को डाउट है तो मैं बता देता हूं इनपुट कितना है। देखो आप इनपुट कितना है 9300, 9300 जो इसका आउटपुट होगा प्रोसेस ए का, वही इनपुट किसका बनेगा प्रोसेस बी का। प्रोसेस बी से आउटपुट में कितना गया 9200, 9200 बना। तो मैं आपको वही कह रहा हूं यहाँ पे कि 9300 डाला जिसमें 2% का लॉस हुआ तो 9114 होना चाहिए था, और प्रोडक्शन एक्चुअल 9200 हो तो यहाँ प्रॉफिट हो गया। कितना प्रॉफिट हुआ सर? मैंने प्रॉफिट का वो नहीं लिखा, प्रॉफिट का 86, प्रॉफिट के जगह पे मैं लिख देता हूँ 86 बैग का प्रॉफिट हुआ। तो सर जो इसका भी अमाउंट निकालेंगे ना प्रॉफिट का भी वही फॉर्मूला होगा, एबनॉर्मल गेन का रेट निकालेंगे is equal to total minus normal loss का amount divisible by total unit minus में normal loss का यूनिट। तो हमारा टोटल यूनिट देखा जाए तो 9300 था जो इनपुट डाला था। normal loss का यूनिट देखा जाए तो हमारा 186, नहीं normal लॉस यूनिट की बात नहीं कर रहे तो गड़बड़ हो गई भाई साहब, गड़बड़ हो गई। आप तो कॉस्ट लो ना, तो कॉस्ट तो निकालना पड़ेगा। चलिए कॉस्ट निकालिए, कॉस्ट निकालिए। कॉस्ट अगर निकाले 74,400, 74,400, 6100, 40, 6000, 4600, तो 91 9300 यूनिट का 91। और एक चीज ध्यान रखिएगा, अभी आपको यहाँ मैंने लिख दिया है लेकिन अभी मैं मिटा भी दूंगा ताकि मुझे रेट पता चल जाए। ये टोटल कॉस्ट आ गया, that is क्या आ गया 91 माइनस में normal loss तो जीरो है, डिवाइडेड बाय 9300 माइनस में 186। तो अगर रेट निकाले 9300 माइनस में 186, that is ये, तो यहाँ पे रेट निकल के आया 10 रुपए। यहाँ पे रेट क्या निकल के आया 10 रुपए। अब यहाँ पे लॉस नहीं है, एबनॉर्मल गेन है, तो आपको ध्यान देना होगा कि एबनॉर्मल, अब मैं इसे मिटा दूंगा सिर्फ ये कैलकुलेशन के लिए, फिर दोबारा मैं कैलकुलेशन करूंगा, ध्यान देना, आप बाहर लिख लीजिएगा। तो मुझे पता है कि abnormal loss, जैसे normal loss इस साइड जाता है, बाई साइड में क्या जाएगा normal loss, कितने यूनिट थे 186, जिसको कितने में बेचा गया जीरो में। abnormal loss भी किधर जाता है, इधर जाता है, लेकिन जब गेन हो जाता है तो इधर आ जाता है। कौन सा एबनॉर्मल गेन? क्या सर normal गेन भी हो सकता है? नहीं नहीं नहीं, सिर्फ abnormal loss ही हो सकता है, एबनॉर्मल गेन कभी हो ही नहीं सकता, सॉरी normal गेन कभी हो ही नहीं सकता, सिर्फ गेन में यानी फायदे में एबनॉर्मल ही हो सकता है। कितने यूनिट आया था सर, कितने यूनिट आया था 86, यही आया था ना। अब 86 यूनिट और एक यूनिट की कॉस्ट आई थी 10 रुपए, तो ये आ जाएगा 860। अब फाइनल हम टोटल निकाल देंगे, जैसा जैसा क्वेश्चन ने बोला है वैसा वैसा करके दिखा देंगे। इसको थोड़ा सा मैं स्मॉल कर देता हूं। चलिए अब टोटल करेंगे तो कुछ और आएगा। सर अब टोटल करोगे तो क्या आएगा बताते हैं, 860, ये आएगा 92,000, ठीक है, और ये आ जाएगा हमारा 9386, 92,000, 9386। अब बाय साइड में क्वेश्चन क्या कहता है ध्यान से देखो। क्वेश्चन कहता है भैया इससे तो 9200 यूनिट हुए तैयार, लेकिन मात्र 8000 यूनिट को हम फिनिश करके सोल्ड करते हैं, तो फिनिश सोल्ड होगा, इसके आगे कोई प्रोसेस तो नहीं जाएगा। तो बाय फिनिश्ड कितने 8000 यूनिट, और 8000 यूनिट का वही रेट। अब आप ध्यान से देखना, इस 9300 को भी बच्चे ने पूछा कैसे निकाला, तो मैं बताऊं मैंने शॉर्टकट निकाला, 9300 इंटू में मैंने 8 किया। सर अभी तो आपने कहा कि 76 में से माइनस, बात वही है, आप 76,000 में से माइनस 1600 करिए तब भी यही आएगा, और आप 9300 को 8 से मल्टीप्लाई करिए तब भी यही आएगा। 8 कहां से आया सर, ये वाला 8 आया। दोनों में से कोई भी करिए बात वही आनी है। ऐसे ही मैंने क्या करा, फिनिश है, एफ है ये। 8000 को मैं 10 से मल्टीप्लाई कर दूंगा तो 8000 इंटू में 10 यानी कितने हो गए सर, 80,000। तो आप ध्यान से देखो तो 8000 यूनिट आप बेच दिया, 186 चले गए, टोटल थे आपके 8186 और आपके 9386 यूनिट थे, तो बाकी 1200 यूनिट कहाँ गए सर? 1200 यूनिट डिफरेंट आ रहा है, तो ये आ जाएगा क्लोजिंग स्टॉक। बिकने के बाद जो बचेगा वो क्लोजिंग स्टॉक हो जाएगा और उसकी कीमत आप या तो बैलेंसिंग फिगर ले लो या 10 से मल्टीप्लाई कर दो, तो that is 12,000। अब टोटल करके देख लो आपका 92,000 ही होगा। देखो 80,000 प्लस 12,000 हो गए कितने, 92,000। जब पॉइंट में आता है ना हमारा ये पॉइंट में, तब हमारा 4-5 रुपए का फर्क आ जाता है, जो कि वैलिड है, कोई दिक्कत नहीं है। सर normal गेन और बता दो। normal गेन कभी नहीं होता, हमेशा होता है abnormal गेन, जो कि मैंने सामने लिखा है वो है हमारा abnormal गेन। पहले एक बार देखिए और बताइए इसमें कोई डाउट है तो, इसमें देखिए कोई डाउट है तो। क्लोजिंग वाला सर एक बारी और देखो, हुआ क्या, लास्ट वाले यूनिट में क्या बोला कि भैया हमारे जो बनके तैयार हुए माल वो 9200, मैंने बोला ठीक है भाई 9200 बन गए, और यहाँ abnormal गेन भी था 86, तो हो गए टोटल कितने आपके, जो था 9386 और 9200 9386 हो गए एक तरीके से देखा जाए। कैसे सर? ये आपका 9386 माइनस 186 करो, आप ऐसे समझो, यही बताएं आपके टोटल 9300 डले थे, कलर चेंज कर देते हैं, आपके टोटल 9300 यूनिट डले थे, जिसमें से आपने गेन कर लिया कितने, 86, तो आपके 9386 तो बन के तैयार हो गया। आपने कहा सर normal loss भी हो गया 186, तो फाइनली देखा जाए तो आपने 9200 यूनिट ही बनाया ना, आपने 9200 यूनिट आपके तैयार हो गए जो कि आपको बेचने लायक है। उसमें से सवाल कहता है 9200 यूनिट में से क्वेश्चन कहता है 8000 यूनिट बेच दिए, तो भैया 9200 यूनिट में से जब आप 8000 यूनिट बेच रहे हो तो बाकी आपके गोडाउन में पड़ा होगा, तो 92 में से अगर आप 800 यूनिट घटा दोगे तो बचे 1200 जो गोडाउन में पड़ा होगा, और उसका रेट वही रहेगा जो कि abnormal loss प्रोसेस 2 के अंदर गेन का निकला था। फॉर्मूला में normal की जगह एबनॉर्मल का अमाउंट यूज कर सकते हैं? नहीं जी नहीं, आपका normal की जगह normal रहेगा, एबनॉर्मल का अमाउंट तो कभी नहीं आएगा, एबनॉर्मल तो हमें निकालना पड़ेगा। बताइए सर, बुक से आंसर मैच नहीं हो रहा है इस क्वेश्चन का, बताइए बुक में क्या आंसर है। हो सकता है एक दो पॉइंट आगे पीछे हो, आंसर यही रहेगा। आपके बुक में क्या है पता नहीं, बुक में तो बहुत बच्चे कह रहे हैं क्वेश्चन भी नहीं है। आप एक बार बताइए क्या आ रहा है बुक में डिफरेंस।
बाकी जो भी किया है एकदम 100% करेक्ट है। ऐसा पॉसिबल है, बड़े ध्यान से क्वेश्चन पढ़ना, कई बार नीचे एक लाइन एड ऑन कर देते हैं, इस टाइप के काफी सारे क्वेश्चन होते हैं, बच्चे उसको चीजें पढ़ नहीं पाते, सारी चीजें मिला देते हैं। क्या पता बुक में 2% की जगह पे आपका 3% हो, क्या पता normal loss को बेचने का बुक के अंदर अमाउंट दे रखा हो, इस सवाल में नहीं दे रखा। ABL 500 लिया हुआ है, गलत हो सकता है, वो आप इग्नोर कर दीजिए उसके आंसर को। यहाँ पे मैंने दो बार कर लिया, एकदम यही ABL आ रहा है abnormal loss, तो यही मान के आपको चलना है। प्रोसेस 2 में 186, अगर पहले में 500 मान लिया है तो डेफिनेटली अगले प्रोसेस में गड़बड़ होगा ही होगा। यहाँ साफ साफ लिखा है आउटपुट का, आउटपुट का मतलब होता है तैयार, आउटपुट का मतलब होता है इतने तैयार माल हो गए, बन गए, फिनिश, तो इतने बन चुके हैं। तो भैया आप सिंपल सा देखिए, 9500 बनने थे, आप 9300 बोल रहे हो तो 200 का ही नुकसान होगा, ठीक है ना। बताइए कोई डाउट? अब मैं आपको ध्यान से देखिएगा, कुछ क्वेश्चंस मैं करने के लिए दूंगा और इसके आंसर्स मैं अभी के अभी अपलोड करूंगा, जिसका सॉल्यूशन मैं बोर्ड पे नहीं कराऊंगा, मैं आंसर इसके अपलोड करूंगा। ये पता नहीं सर क्या गड़बड़ कर दिया इन्होंने, इतना लंबा चौड़ा पेज कर दिया ये। मैं कुछ क्वेश्चंस बताने जा रहा हूं, आप ध्यान दीजिएगा और देखिएगा, जो कि मैं होमवर्क में दूंगा। और ये ना पॉइंट लिख लीजिएगा, क्योंकि यहाँ स्लाइड में आगे पीछे आप क्वेश्चन को पॉइंट जरूर लिख लीजिएगा, कौन से पॉइंट्स बता रहा हूँ। अब देखो यहाँ प्रोसेस स्टार्ट है, फिर स्टार्ट हो गया, ठीक है। एक आप ध्यान दीजिए, ध्यान दीजिए, एक 8.6 होमवर्क में है, आप लिखिए 8.6 होमवर्क में है। और ये इसका वीडियो मैं अभी पहले आप बिना देखे करिएगा, फिर मैं वीडियो अपलोड करूंगा। हालांकि जहां तक मेरी याददाश्त ठीक है, इस टाइप का क्वेश्चन हमने लास्ट क्लास में कर लिया था, शायद मेरे हिसाब से यही क्वेश्चन किया था, फिर भी देख लीजिएगा, होमवर्क में है ये। ये भी होमवर्क में रहेगा आपका, ये भी होमवर्क में रहेगा। क्या ये भी क्वेश्चन हमने कर लिया क्या? नहीं, ये क्वेश्चन नहीं किया, लेकिन हाँ इस टाइप का एग्जैक्टली अभी हमने क्वेश्चंस कर लिया है, ये भी होमवर्क में रहेगा 8.5, ध्यान रखिएगा।
और होमवर्क देने का मतलब मैं इनके आपको वीडियोस भी साथ के साथ मैं बाद में कल अपलोड करूंगा, ताकि आज आप प्रैक्टिस करो और आपके बहुत सारे डाउट निकले, ताकि वीडियो देखने के बाद आपको क्लियर हो पाए। दो क्वेश्चन दे दिए होमवर्क में, एक मिनट रुक जाइए साहब। ये भी होमवर्क में रहेगा 8.16, ये भी होमवर्क में रहेगा। इस टाइप का क्वेश्चन कर चुके हैं, नंबर लिख लीजिए और इमेज क्लिक करना होगा तो कर लीजिए आप साथ के साथ। सर ये क्वेश्चन भी होमवर्क में रहेगा 8.13, 8.16 था, 8.13 ये भी होमवर्क में रहेगा। सर मेरे पास प्रोसेस की बुक नहीं है, प्लीज आप होमवर्क वाले क्वेश्चन पीडीएफ में डाल देना, वो डल जाएगा। वो तो आप पीडीएफ में देखोगे, मैं डलवा दूंगा सेव करके। आपको एक ये क्वेश्चन भी होमवर्क में रहेगा। 2 से 3 क्लास का चैप्टर रह गया ये। चलिए ये होमवर्क में दिया। आज प्रोसेसर थोड़ा पता नहीं क्या हुआ इसका, स्लो हो गया, इसको सेव कर दूं नहीं तो ये भी गायब हो जाएगा।